आज हम शिक्षा मंत्री ManishSisodia जी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। आज हम आबकारी मंत्री, अगर साधारण भाषा पार्टी कहीं ना कहीं अपनी शिक्षा नीति, अपने स्कूल, इनके विषयों को सामने लाकर ManishSisodia की रक्षा करने की कोशिश कर रहे हैं। मगर प्रश्न उठता है, शराब मंत्री ManishSisodia जी ने शराब का घोटाला किया या नहीं किया? क्या यह हकीकत नहीं है कि आज दिल्ली में बच्चा बच्चा ये जानता है कि आम आदमी पार्टी और ManishSisodia जी ने अपने कमीशन के चक्कर में, यह एक टेक्निकल विषय है, हर कोई जानता है कि जहां तक होलसेलर की कमीशन का विषय था, पहले जो कमीशन दो प्रतिशत का था उस कमीशन को बढ़ा करके बारह प्रतिशत का कमीशन किया गया था। इतना बड़ा इजाफा जो कमीशन का है, ये क्यों किया गया था? ताकि इस कमीशन से मोटा माल, मोटा फायदा, एक प्रॉफिट बैकडोर से आम आदमी पार्टी कमा सके। और दुख का विषय यह है कि दिल्ली में बच्चों की जिंदगी को, स्कूल्स के आसपास जो बच्चे हैं उनके जिंदगी में कहीं ना कहीं शराब घोल करके, कहीं ना कहीं दिल्ली में नशे को बढ़ा करके उसमें से कमीशन खोरी की जो बदबू थी, आज पूरे दिल्ली को यह पता है। Everyone knows as to how to enhance their own commission. The Aam Aadmi Party has tried its best to spread addiction of liquor in Delhi. एक के साथ एक मुफ्त, किस प्रकार की नीतियों के माध्यम से स्कूलों के पास, वही अरविंद केजरीवाल, आप याद करिए दो हज़ार चौदह के पहले जब चुनाव नहीं हुए थे तो यही अरविंद केजरीवाल जी कहते थे कि हम मोहल्ले मोहल्ले जाएंगे, वहां पर हम मोहल्ला पार्लियामेंट करेंगे और वहां सदन में पूछेंगे महिलाओं से कि आप क्या चाहती हैं कि हमारे मोहल्ले में शराब की दुकान बंद होने चाहिए या खुलने चाहिए। बहुत शराब के ठेके खुल रहे हैं मोहल्लों में, ये शराब के ठेके अगर महिलाएं कहेंगी बंद होनी चाहिए तो हम बंद कर देंगे। ये प्रचलन में है ये वीडियो, हर कोई इस वीडियो को जानता है, देख चुका है अरविंद केजरीवाल के इस वीडियो को। और वही अरविंद केजरीवाल जब चुनाव जीत कर आते हैं तो ठीक उससे उलट कितनी कॉलोनियों में अधिक से अधिक शराब की दुकानें खोली जा सके, स्कूलों के पास कैसे शराब की दुकानें खोली जा सके, हमारे रिलीजियस वर्शिप प्लेसेस के पास कैसे शराब की दुकान खोली जा सके, इसका पूरा का पूरा एक षड्यंत्र किया, केवल और केवल भ्रष्टाचार और कमीशन के लिए।
हमने बार बार शराब मंत्री, आबकारी मंत्री ManishSisodia जी से कुछ सवाल पूछे थे। अरविंद केजरीवाल जी खुद एक ब्यूरोक्रेट रहे हैं। अरविंद केजरीवाल जी को टेक्निकल प्रश्नों के उत्तर देने भली भांति आते हैं, मगर मैं आपसे पूछता, इतने महीनों में लगभग एक साल का समय गुजर गया, क्या अरविंद केजरीवाल जी ने या उनके टीम में से किसी एक व्यक्ति ने एक्साइज पॉलिसी को लेकर कोई टेक्निकल प्रेस कॉन्फ्रेंस किया? हमने सवाल पूछा था कि आखिर ये पॉलिसी आपकी जो एक्साइज पॉलिसी थी, जो शराब नीति थी, ये इतनी अच्छी पॉलिसी थी जिसके विषय में आप बोलते थक नहीं रहे थे कि इतने करोड़ों का हमें फायदा होगा, आखिर आपको वो आनन फानन में वापस क्यों लेना पड़ा? एक कारण आपने नहीं दिया। एक कारण दिए बगैर जब ये पूरा विषय कि इसमें घोटाला हुआ है, भ्रष्टाचार हुआ है, जब ये कहा गया, when you were flagged by the LG that this is an important issue and there is some corruption in this, you in fact took away the excise policy, you withdrew the excise policy. The question is, the excise policy which you always appreciated, which you always in fact spoke in favor, why had you to take it back? आपको उसे वापस क्यों लेना पड़ा? दूसरा, हमने बार बार पूछा कि ये होलसेलर्स का कमीशन आपने दो प्रतिशत से बढ़ा करके बारह प्रतिशत क्यों किया? क्या ये स्टिंग ऑपरेशन के माध्यम से हमारे सामने नहीं आया कि इसका आधा कमीशन जो है रीरूटिंग होकर आपके ही पास आता था? ये सारे स्टिंग ऑपरेशन भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी ने मीडिया से लेकर, क्योंकि मीडिया ने इसे अपने सोशल मीडिया साइट इत्यादि में डाला था, हमने इसे उजागर किया है। हमने सवाल पूछा था जब मीडिया ने दिखाया हमें कि यह जो आबकारी नीति थी, एक्साइज पॉलिसी थी, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के सामने रखने से पहले इसे अपने व्यापारी मित्र, जो शराब के व्यापारी थे, जो ठेकेदार थे, उनको लीक किया गया, पहले उन तक पहुंचाया गया ताकि जो उनके लाभ के विषय हैं वो उसे अपना ले और जो हानि के विषय हैं उसे ट्वीक कर दिया जाए, उसे चेंज कर दिया जाए। क्या यह हकीकत नहीं है कि हमने सवाल पूछा था कि ब्लैक लिस्टेड कंपनीज जो थी, कानून के मुताबिक ब्लैक लिस्टेड कंपनीज को ManishSisodia जी और आम आदमी पार्टी की सरकार उन्हें ठेका नहीं दे सकते थे, मगर क्या कारण था कि ManishSisodia जी ने बतौर शराब मंत्री दिल्ली को शराब में डुबोने के लिए आपने ब्लैक लिस्टेड कंपनीज को भी ठेका दिया। क्या कारण था कि कानून में एक प्रावधान है कि मैन्युफैक्चरर्स जो हैं उन्हें रिटेल के काम में नहीं लाया जा सकता। इस पूरी एक्साइज पॉलिसी में कानून को दरकिनार करते हुए आपने मैन्युफैक्चरर्स को रिटेल में डाला, इसका आपने किसी प्रकार से कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया। क्या कारण था? हमने पूछा कि 144 करोड़ रुपया आपने अपने इन मित्रों का जो शराब के ठेकेदार थे, लाइसेंस फी आपने माफ किया, इसका कोई उत्तर नहीं है। रेटोरिकल उत्तर है कि बीजेपी हमें छोड़ना नहीं चाहती है, हम तो आगे बढ़ रहे हैं, मगर टेक्निकल उत्तर नहीं है। क्या कारण था कि इतने सारे स्टिंग ऑपरेशंस में जो सवाल उठाए गए थे, ManishSisodia जी को जब ये सवाल रूबरू होकर पूछा गया, मीडिया ने पूछा, तो ManishSisodia ने केवल ड्रामा कहकर इस पे कोई उत्तर नहीं दिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ के चले गए। स्वाभाविक है जो जांच एजेंसियां हैं वो जांच एजेंसी इमोशन पे काम नहीं करती, जांच एजेंसीज टेक्निकलिटी पे काम करती है। अगर 45-45 मोबाइल फोन डिस्ट्रॉय किए जाए, अगर सबूत मिटाने की कोशिश मोबाइल फोन के माध्यम से किया जाए, तो ये सारी चीजें सीबीआई और हमारी जो एजेंसीज हैं वो जानती हैं। वो पॉलिटिकल बॉडीज नहीं है, वो टेक्निकलिटी के आधार पर आगे बढ़ती है। तो स्वाभाविक है कि जिस प्रकार से आबकारी नीति में, शराब नीति में, एक्साइज पॉलिसी में आप इन प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाते हैं, तो आपसे पूछताछ होगी। मैं अरविंद जी से इतना ही कहना चाहता हूं कि ये वही आम आदमी पार्टी है जो हर दिन एक लिस्ट निकालती थी कि देश में सबसे भ्रष्ट ये 15 लोग हैं, देश में सबसे भ्रष्ट ये 20 लोग हैं। आप याद करिए, उस समय ना वही होता था ना खाता होता था, कोई सबूत की बात आप नहीं करते थे, आप सिर्फ कहते थे हम जानते हैं, ये हम कह रहे हैं कि ये 5 लोग सबसे भ्रष्ट हैं। मैं नाम भी गिना सकता हूं और आपको भी याद है कौन कौन से नाम आप बोल रहे हैं। ये बात अलग है कि आज आप उनसे गले मिल रहे हैं, उनके घर जा रहे हैं, मगर उनका नाम आपने सबसे भ्रष्ट लोगों में गिनाया था। यहां केवल कोई पर्ची नहीं निकाली गई है। कोई भारतीय जनता पार्टी ने ManishSisodia जी को अक्यूज्ड नंबर 1 शराब घोटाले में नहीं बनाया है। जांच के आधार पर ManishSisodia जी एक्यूज्ड नंबर 1 बने। जिस प्रकार से बच्चों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की, मुझे तो शर्म आता है यह कहते हुए कि आज पूरे विश्व में ऐसा कोई शिक्षा मंत्री नहीं होगा जो शराब के घोटाले में गिरफ्तार किया जा रहा होगा। Just imagine an minister of education getting arrested for excise policy. ये आंख खोलने वाला विषय है, ये चौंकाने वाला विषय है। बच्चे जो हिंदुस्तान के भविष्य हैं, स्कूल जो हिंदुस्तान के भविष्य को गढ़ता है, उस स्कूल के सामने शराब का ठेका खोलना और उस शराब के ठेके से 12-12% कमीशन लेना, उससे घोटाला करना, मनीष जी दुख होता है कहते हुए, you played with the lives of our kids. आपने हमारे बच्चों के जीवन के साथ खिलवाड़ किया, दिल्ली के बच्चों के जीवन के साथ, दिल्ली की महिलाओं के जीवन के साथ आपने ठीक नहीं किया।